तो अगर आप एक एनिमे फैन हैं and you want to start your own anime YouTube channel where you can make amazing anime videos, लेकिन आपको ये समझ में नहीं आ रहा है कि स्टार्टिंग डेज में आपको वीडियोस बनानी कैसे है, या फिर आपको ये तो पता है कि आपका कंटेंट टाइप क्या होने वाला है, लेकिन आपको अपने उस कंटेंट टाइप को एक इंटरेस्टिंग वीडियो में कन्वर्ट करने का मेथड नहीं पता, then don't worry, आप ऐसे इकलौते नहीं हैं। स्टार्टिंग डेज में बड़े से बड़े यूट्यूबर्स को इस तरह की प्रॉब्लम्स आती ही आती हैं। एंड फिर भी अगर आपको लगता है कि नहीं सिर्फ मैं ही ऐसा हूं या फिर सिर्फ मैं ही ऐसी हूं जिससे वीडियोस नहीं बन पाएंगी या फिर मुझे वीडियोस बनानी नहीं आ पाएंगी, then just take a look at this list. ये लिस्ट उन कमेंट्स की है जो कि ओवर the time मुझे अपने कम्युनिटी पोस्ट एंड वीडियोस में देखने को मिलते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं कि वीडियो क्रिएशन को लेकर सिर्फ आप अकेले नहीं हैं जिन्हें डाउट्स हैं। Out there there are lots of amazing persons with incredibly interesting visions जिनके पास वीडियो क्रिएशन के लिए आइडियाज तो बहुत सारे हैं, बट उन्हें ये समझ में नहीं आ रहा है कि अपने उन आइडियाज को एक वीडियो के थ्रू बाहर कैसे निकालें। So with the YouTube experience of almost 1 year, videos over 100 and amazing support of 12,000 peoples, anime video making को लेकर आपके जो भी डाउट्स हैं आज मैं उन सभी डाउट्स को क्लियर करने की कोशिश करूंगा। इस वीडियो में मैं आपको हर वो चीज बताऊंगा, हर एक मेथड बताऊंगा जिसका यूज करके मैं Hidden Caliber चैनल पे अपनी खुद की वीडियोस बनाता हूं। और ताकि वीडियो इन्फॉर्मेशन बिल्कुल straight and easy to understand रहे, मैंने अपने methods को इस ट्री के अकॉर्डिंग डिवाइड किया है। जैसे जैसे इस वीडियो ट्री में आपको पॉइंट्स दिख रहे हैं, ठीक वैसे ही मैं आपको टॉपिक क्रिएशन से लेकर वीडियो एडिटिंग तक सब चीजें बताने वाला हूं। एंड I am sure कि अगर आपने एंडिंग तक सारे methods को सुना एंड उन पे ढंग से काम किया, then ना सिर्फ एनिमे बट किसी भी टॉपिक के लिए you can make a banger video for sure. So just like any other content creation और starting a project, YouTube videos की भी शुरुआत होती है प्लानिंग से। और अगर मैं मेरी बात करूं तो किसी भी न्यू वीडियो को लिखने या बनाने से पहले मैं स्टार्ट करता हूं टॉपिक क्रिएशन से। And when I say topic creation, I mean a very long list of topics. Hidden Caliber channel पे मेरी हमेशा ये कोशिश रहती है कि मेरे पास हर वक्त एटलीस्ट 20 टू 40 टॉपिक्स अवेलेबल हो, और टॉपिक्स के इस रेशियो को मेंटेन करने के लिए मैं हमेशा comments, personal messages and community forums जैसी चीजों को एनालाइज करता रहता हूं। और मैं इस बात में स्ट्रांगली बिलीव करता हूं कि टॉपिक्स या फिर इंस्पिरेशन हमारे चारों तरफ है। इसीलिए जब भी मुझे कोई कमेंट या फिर क्वेश्चन ऐसा लगता है कि इसके ऊपर एक इंफॉर्मेटिव वीडियो बन सकती है, तो मैं उसे तुरंत लिख लेता हूं एंड जब उस पर काम करने का टाइम आता है तब मैं उस टॉपिक के आइडिया को फाइनल रिफाइन करता हूं। अब इसके साथ ही एक और चीज है जिसपे बात करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। बहुत बार क्या होता है कि कई सारे लोग शुरू शुरू में वीडियोस बनाना स्टार्ट तो कर देते हैं एंड कई बार उनके पास स्टार्टिंग के 50 टू 100 वीडियोस के लिए आइडियाज भी बहुत होते हैं, लेकिन कभी ना कभी उनकी जर्नी में एक ऐसा फेज भी आता है जब उन्हें लगने लगता है कि अब हमारे पास टॉपिक्स खत्म हो चुके हैं। देखो इसके पीछे रीजन क्या है, क्या टॉपिक्स सच में खत्म हो जाते हैं? इस बात पे मैं कहना चाहूंगा कि टॉपिक्स कभी खत्म नहीं होते, बल्कि जो चीज खत्म हो जाती है वो है अमाउंट ऑफ इंफॉर्मेशन। देखिए अगर आप किसी ऐसे जॉनरा पे वीडियो बनाना चाहते हैं जिसके बारे में या तो आपको पूरी नॉलेज नहीं है या फिर इनकम्प्लीट नॉलेज है, then मानो या ना मानो लेकिन एक ना एक दिन आपकी वो इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशन खत्म होने लगेगी, जिसकी वजह से आपके पास और कंटेंट बनाने के लिए टॉपिक्स नहीं बचेंगे। इसीलिए मैं आपको कहना चाहूंगा कि आप सिर्फ उन्हीं जॉनरास में वीडियो बनाइए जिसमें आपको पूरी तरह से इंटरेस्ट है एंड उसके बारे में आपको एक डिसेंट अमाउंट ऑफ इंफॉर्मेशन पहले से है। बहुत से लोग मुझे कहते हैं कि Hidden Caliber चैनल पे मैं जो वीडियोस बनाता हूँ वो काफी ज्यादा यूनिक एंड डिफरेंट टॉपिक्स पे होती हैं, और वो ये पूछते हैं कि मैं ये टॉपिक सोचता कहाँ से हूँ।
Then चलिए आज मैं आपको बताता हूं कि मुझे ये टॉपिक सोचने या ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ती। पिछले कई सालों से मैं animation industry, content creation, business and production side of animation जैसी चीजों को सीखता एंड एनालाइज करता आ रहा हूं। और जब आप किसी चीज को इतने सालों से स्टडी कर रहे हो then ऐसा नहीं है कि अब आपके लिए वो चीज आसान हो जाती है, लेकिन किसी चीज को इतने टाइम से एनालाइज करने के बाद topic creation and content creation काफी हद तक आसान हो जाता है। That's why I must say कि आप किसी और को देखकर या फिर फ्लो फ्लो में वो कंटेंट मत बनाइए जिसमें आपको पूरी इंफॉर्मेशन नहीं है। अगर आप ऐसा करते हैं then एक ना एक दिन आपके पास कंटेंट्स की कमी जरूर हो सकती है। So you should make what you feel you can make for a long time and you know well done. आपने फर्स्ट मेथड को देखकर टॉपिक कैसे सोचना है या फिर अपने पहले से क्रिएटेड टॉपिक को हैंडल कैसे करना है ये तो जान लिया। और अब इसके बाद हम चलते हैं thumbnail के ऊपर। अगर आप सोच रहे हैं कि thumbnail वो भी इतनी जल्दी, अभी ना तो वीडियो का कंटेंट सोचा है और ना ही कुछ प्लानिंग की है, then video thumbnail इतनी जल्दी क्यों? देखो अब इसके लिए मैं आपको दो रीजंस दे सकता हूं। पहला रीजन तो यह है कि भले ही अभी वीडियो क्रिएशन स्टार्ट नहीं हुई है, लेकिन आपने सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट टॉपिक क्रिएशन को कंप्लीट कर लिया है। और अगर आपने टॉपिक सोच ही लिया है then उसके अकॉर्डिंग thumbnail क्यों ना बनाई जाए। And the second reason is clear vision. एक बार जब आप टॉपिक सोच लेते हैं एंड उसके अकॉर्डिंग thumbnail भी बना लेते हैं then आपके दिमाग में जो कंटेंट आइडिया था अब वो सिर्फ एक आइडिया या फिर टॉपिक में लिखी कुछ लाइंस नहीं रहता। thumbnail बनाने के बाद आपका वो आइडिया एक विजिबल शेप ले लेता है, जिसकी वजह से अब आप अपने आइडिया को और भी क्लियर विजन के साथ देख पाते हैं। और रही बात की thumbnail बनानी कैसे होती है या फिर उसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, then देखिए ये तो पूरी तरह से आपके एंड आपकी क्रिएटिविटी पे डिपेंड करता है। ये पूरी तरह से आपके ऊपर है कि आप अपनी वीडियो thumbnail को कैसा बना सकते हैं। YouTube videos या फिर एडिटिंग ट्यूटोरियल्स देखकर आप एडिट करना तो सीख सकते हैं, लेकिन क्रिएटिव एंड लॉजिकल थिंकिंग आपको खुद से ही करनी पड़ेगी। पर फिर भी अगर आप देखना चाहते हैं कि मैं अपनी थंबनेल्स के लिए क्या स्ट्रक्चर यूज करता हूं, then example के लिए मेरी इसी वीडियो के thumbnail को देखते हैं। सबसे पहले तो आप देखिए कि मैंने बैकग्राउंड में एक कलरफुल बट अनक्लियर इमेज लगाई है, जिसकी वजह से thumbnail की कलर क्वालिटी मेंटेन रहे। इसके बाद मैंने इजुकू मिदोरिया का एक सीरियस लुक यूज किया है, जो कि thumbnail पे एक तरह का रिएक्शन दिखाता है। अगर आप अपने thumbnail पे किसी तरह का फेशियल रिएक्शन यूज करते हैं then वो चीज आपके thumbnail को और भी ज्यादा अट्रैक्टिव बनाती है। And to complete this thumbnail मैंने इसके ऊपर बोल्ड लेटर्स में एक कैची टाइटल लिखा है, जो कि एक तरह से वीडियो इन्फॉर्मेशन की शॉर्ट फॉर्म है। And talk about the cherry on top of the cake, Hidden Caliber channel पे thumbnail से लेकर हर तरह की इमेज एडिटिंग तक सबके लिए मैं एडोब फोटोशॉप नाम के एक पीसी सॉफ्टवेयर का यूज करता हूं। So now after learning about the topic creation and thumbnail making, अब हम आ गए हैं script राइटिंग पर। इस पॉइंट को एक्सपेंड करने से पहले let me clear one thing कि script writing person to person important हो सकती है। ऐसे बहुत से लोग हैं जिन्हें एक वीडियो बनाने के लिए सिर्फ वीडियो पॉइंट्स चाहिए, जिसके बाद उन पॉइंट्स के ऊपर जो भी बोलना है वो उसे अनस्क्रिप्टेड रखना चाहते हैं। और अगर आप भी इसी तरह से अपनी वीडियोस को बनाना चाहते हैं जहां आप बिना किसी स्क्रिप्ट के उन्हें क्रिएट करें, then इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट ये पॉइंट उन लोगों के लिए है जो कि कहीं ना कहीं ये सोचते हैं कि बिना किसी स्क्रिप्ट या बिना किसी मटेरियल के वो एकदम से सारी इंपॉर्टेंट चीजें नहीं बोल पाएंगे या फिर उनसे कहीं ना कहीं कुछ मिस हो जाएगा। हो सकता है कि आप इसे इनसिक्योरिटी बोलें, लेकिन मैं इसे बोलूंगा not ready Yet. इस बात को बताने में मैं बिल्कुल भी शर्म नहीं करूंगा that even I am not ready yet. Not ready yet का मतलब ये नहीं है कि आप वीडियोस बनाने के लिए रेडी नहीं है, बट इसका मतलब ये है कि शायद आप अभी अपने दिमाग में आने वाले सारे वर्ड्स को बिना किसी अनक्लियरिटी के नहीं बोल सकते। अब जरा सोचिए, वीडियो में जो भी बातें हो रही हैं वो सारे के सारे मेरे ही वर्ड्स हैं जिन्हें मैंने खुद लिखा है। लेकिन अगेन बिना किसी शर्म के मैं कहना चाहूंगा कि अभी शायद मैं उतना रेडी नहीं हूं कि मैं अपने सारे वर्ड्स को बिना लिखे बोल पाऊं। I am one thousand percent sure कि फ्यूचर में मैं खुद को इंप्रूव जरूर करूंगा, but for today it's a reality that I script my videos. ये बात हमेशा याद रखना कि आपकी लिखी स्क्रिप्ट आपके खुद के अपने वर्ड्स हैं जिन्हें आपने कहीं से उठाया नहीं है, बल्कि आपने उन्हें खुद से सोचा है। तो कभी भी इस बात से खुद को डाउन मत होने देना या फिर कभी भी इस बात को मानने से डिनाई मत करना कि आप अपनी वीडियोस के लिए स्क्रिप्ट लिखते हैं। Script writing is just a part of the process. इससे ये बिल्कुल भी साबित नहीं होता कि आप इनसिक्योर हैं या फिर आप बिना लिखे नहीं बोल सकते। तो अब बात आती है कि मैं अपनी वीडियो स्क्रिप्ट्स लिखता कैसे हूँ। देखिए, वीडियो स्क्रिप्ट्स लिखने के लिए मैं विंडोज के डिफॉल्ट सॉफ्टवेयर नोटपैड का यूज करता हूँ और Hidden Caliber चैनल पे वीडियो स्क्रिप्ट्स बनाने के लिए मैं ये काम पार्ट्स में करना पसंद करता हूँ। फॉर एग्जाम्पल, इसी वीडियो की स्क्रिप्ट को देखते हैं। यहाँ मैंने क्या किया है कि वीडियो में मैं जो भी इंफॉर्मेशन देने वाला हूँ उस इंफॉर्मेशन के मेन पॉइंट्स को मैंने एज अ हेडिंग रखा है। जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं कि मैंने हेडिंग दी है thumbnail, इसका मतलब इस पॉइंट में मुझे thumbnail के बारे में बात करनी है। फिर इसके बाद एक और हेडिंग स्क्रिप्ट, जिसके अंदर मुझे स्क्रिप्ट के ऊपर बात करनी है, और इसी तरह बाकी की सारी हेडिंग्स। इसी तरह मेन हेडिंग्स को पहले लिखने की वजह से मुझे ये पता होता है कि किस हेडिंग पे मुझे किस चीज के ऊपर बोलना है, और क्योंकि हर एक पार्ट हर एक हेडलाइन को अलग अलग लेकिन कंटिन्यूएशन में लिखा गया होता है, तो इससे हर एक पॉइंट को good amount of time and clear explanation मिल पाती है। तो अब हम आ गए हैं वॉइस रिकॉर्डिंग पर। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि वॉइस रिकॉर्डिंग के लिए मैं ऑडासिटी नाम का एक voice recording and voice editing software use करता हूं, और वॉइस को रिकॉर्ड करने के लिए मैं एक लेपल माइक का यूज करता हूं, जो कि एक small but very impressive recording mic होता है। आप अगर चाहें तो आप लेपल माइक इस टर्म को खुद से गूगल करके इसके बारे में और भी ज्यादा जान सकते हैं। अब देखिए, ये तो थी सॉफ्टवेयर या फिर हार्डवेयर की इंफॉर्मेशन, लेकिन अब बात आती है कि मैं असल में अपनी वॉइस रिकॉर्डिंग करता कैसे हूँ। देखिए, तो वॉइस रिकॉर्डिंग करने के लिए ऐसी कोई सीक्रेट टिप्स नहीं है। इसके लिए बस आपने अपने स्क्रिप्ट राइटिंग के दौरान जो भी कुछ लिखा है उसे बस आपको पढ़कर रिकॉर्ड करना है। और अगर मैं बात करूं मेरे मेथड की, तो जैसे मैंने स्क्रिप्ट राइटिंग करते वक्त सभी पॉइंट्स को सेगमेंट्स में डिवाइड करके लिखा था, ठीक उसी तरह रिकॉर्डिंग करते वक्त भी मैं उन्हें segment by segment, point by point record करता हूं। और सारे के सारे पॉइंट्स के रिकॉर्ड हो जाने के बाद बस एक ही काम बचता है, जो कि है joining of those recorded parts to make a one complete segment. अब देखो, यहाँ एक चीज है जिसपे बात करना बहुत इंपॉर्टेंट है। शुरू शुरू में जब आप वॉइस रिकॉर्डिंग करेंगे एंड अपनी खुद की रिकॉर्डेड वॉइस को सुनेंगे, then starting में आपको लग सकता है कि ये क्या रिकॉर्ड कर दिया मैंने, क्या मैं ऐसा साउंड करता हूँ? बिलीव मी, ऐसा थॉट आपके दिमाग में एक ना एक बार तो जरूर आएगा। और अगर मैं मेरी बात करूं तो मेरे दिमाग में तो बहुत जल्दी ये थॉट आ गया था कि यार मेरी आवाज ऐसी लगती है। But again believe me, 80% case में स्टार्टिंग डेज में आपकी voice, word pronunciation, weight On words and even speaking volume इतना ज्यादा अच्छा साउंड नहीं करने वाला, because you know आपने कभी पहले वॉइस रिकॉर्डिंग नहीं की है। That's why मैं आपको सजेस्ट करूंगा and it's my personal experience कि आप स्टार्टिंग डेज में अपनी स्पीकिंग स्किल्स पे ध्यान तो दीजिए, लेकिन अपना पूरा का पूरा फोकस सिर्फ उसी के ऊपर मत लगाइए। टाइम के साथ साथ आपकी voice quality and speaking skills अपने आप ही बेटर होती जाएंगी। स्टार्टिंग डेज में आपको जिस चीज पे ज्यादा फोकस करना है वो है कंटेंट you are creating. और अगर आपको वॉइस रिकॉर्डिंग करते वक्त वर्ड्स को प्रोनाउंस करने में प्रॉब्लम्स आती हैं, then इसके लिए भी मेरे पास एक परफेक्ट सोल्यूशन है। अपनी प्रोनाउंसिएशंस को ठीक करने के लिए आप कोई भी इंग्लिश बुक को उठाइए एंड उसके किसी भी चैप्टर या फिर पैराग्राफ को बोल बोल कर रीड करने की प्रैक्टिस कीजिए। पैराग्राफ के अंदर जहां पर भी कॉमा आता है वहां पॉज दीजिए, जहां पर भी फुल स्टॉप आता है वहां पर रुकिए। किसी भी बुक के चैप्टर को एक सही तरीके से पढ़ने से आपकी reading and speaking skills improve होंगी। ऐसा करने से आपको यह पता चलेगा कि किस वर्ड को कैसे प्रोनाउंस करना है एंड किस वर्ड पे किस तरह से वजन डालना है। एंड अगर आपके पास कोई नॉवल या फिर कोई स्टोरी बुक नहीं है then don't worry, इस काम को करने के लिए आप अपने स्कूल के किसी भी क्लास की इंग्लिश बुक का यूज भी कर सकते हैं। And now finally we are gonna talk about the video editing. इससे पहले कि मैं वीडियो एडिटिंग के कॉम्प्लेक्स डायमेंशंस में एंटर करूं, let me tell you that कि अपनी खुद की वीडियोस को एडिट करने के लिए मैं एडोब आफ्टर इफेक्ट्स नाम के एक कंपोजिटिंग सॉफ्टवेयर का यूज करता हूं एंड वीडियोस को एडिट करने के लिए मैं लेनोवो के एक gaming laptop Lenovo Legion Y520 का यूज करता हूं। And after talking about the software and hardware, I know आपके दिमाग में ये सवाल भी जरूर होगा कि Hidden Caliber चैनल की वीडियोस में मैं जो ये video clips, anime images and GIFs use करता हूं, इन्हें मैं पिक कहां से करता हूं। Then देखिए फॉर एग्जाम्पल इस वीडियो में आपने जितनी भी मूवीज या फिर एनिमे क्लिप्स देखी हैं उन सबको मैंने youtube से डाउनलोड किया है और मैंने इन सारी की सारी क्लिप्स को शॉर्ट लेंथ में यूज किया है to prevent the video from a copyright claim और इवन अ स्ट्राइक। और रही बात इन GIFs, high quality anime images and other high quality images की, then सारी की सारी GIFs and anime images को मैंने गूगल से डाउनलोड किया है एंड बाकी दूसरी इमेजेस को मैंने पेक्सल नाम की एक फ्री इमेजेस वेबसाइट से पिक किया है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि मुझे नारुतो की एक इमेज चाहिए जो कि मेरे स्क्रिप्ट के किसी पैराग्राफ के अकॉर्डिंग सूटेबल हो, then मैं गूगल पे टाइप करूंगा Naruto 4K free wallpapers and Google search के बाद जो भी हाई क्वालिटी इमेजेस रिजल्ट्स में आएंगी उनमें से मैं अपने स्क्रिप्ट पॉइंट के अकॉर्डिंग सबसे सूटेबल इमेज को डाउनलोड कर लूंगा। और देखो नारुतो का तो सिर्फ एक एग्जाम्पल था, आप अपनी वीडियोस के लिए इसी तरह से high quality free anime wallpapers and GIFs ढूंढ सकते हैं। लेकिन अगर आप youtube या गूगल से एक ऐसी वीडियो यूज कर रहे हैं जो कि रॉयल्टी फ्री नहीं है, then आप उस वीडियो के सिर्फ 10 या 20 सेकंड के पार्ट को ही वीडियो में यूज कीजिएगा एंड अपने वीडियो डिस्क्रिप्शन में fair use policy disclaimer add करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ऐसा करने से कॉपीराइट क्लेम या फिर स्ट्राइक के चांसेस पूरी तरह से खत्म हो जाते हैं, लेकिन इस तरीके से आप एक तरह से सेफ खेल सकते हैं। और रही बात effects editing and video presentation की, then देखिए ये तो पूरी तरह से आपकी एडिटिंग स्किल्स एंड क्रिएटिविटी पे डिपेंड करता है। अगर आप एक पीसी या फिर लैपटॉप यूजर हैं then आप youtube पे फ्री एडिटिंग ट्यूटोरियल्स देखकर काफी बढ़िया एडिटिंग सीख सकते हैं। एंड अगर आप एक स्मार्टफोन यूजर हैं एंड आप सोच रहे हैं कि मैं एडिटिंग कैसे करूंगा, then don't you worry my friend, आप कुछ ही दिनों की प्रैक्टिस एंड थोड़े से एडिटिंग ट्यूटोरियल्स के बाद अपने स्मार्टफोन पे ही एक डिसेंट लेवल एडिटिंग कर सकते हैं। And finally to prevent your video from a copyright strike और अ क्लेम, आप अपनी वीडियोस में एनिमे सॉन्ग्स या फिर ओएसटी की जगह youtube ऑडियो लाइब्रेरी या फिर रॉयल्टी फ्री म्यूजिक यूज करने की कोशिश कीजिएगा। एंड इन दी एंड अगर आपके पास किसी भी मेथड को लेकर कोई ओपिनियन है या फिर आपके पास वीडियो की ओवरऑल इंफॉर्मेशन को लेकर कोई भी ओपिनियन है, then I request कि आप उन्हें एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर टाइप करना। जैसा कि मैं हमेशा बोलता हूं कि वीडियो में आपके सिर्फ एक कमेंट करने से दो चीजें होती हैं। पहली चीज तो ये कि मुझे पर्सनली बहुत सारे ओपिनियंस पढ़ने को मिलते हैं एंड दूसरी चीज ये है कि youtube सिस्टम्स के अकॉर्डिंग इसे ऑडियंस एंगेजमेंट में ग्रोथ समझा जाता है। एंड ट्रस्ट मी गाइज, आपके सिर्फ एक कमेंट करने से इस वीडियो पे लगे एफर्ट्स को एक ऐसी ग्रोथ मिलेगी जो कि इसकी इंफॉर्मेशन को और भी बहुत सारे इंटरेस्टेड लोगों तक पहुंचाने में बहुत हेल्पफुल होगी। So please write your comments down below and put a huge smile on my face. और इसी के साथ वीडियो को यहां तक देखने के लिए एंड Hidden Caliber को अपना ऑसम सपोर्ट देने के लिए आप सभी को थैंक यू सो मच।